किसी ने मेरे YouTube चैनल पे कमेंट करा और पूछा कि अगर उन्होंने Contoura lasik surgery करवाई है, उनकी आंखों का जो पावर है वो थ्री और 3.25 है, तुरंत जब उन्होंने lasik surgery करवा ली तो उनका जो दूर की जो नज़र थी वो बिल्कुल ठीक हो गई, लेकिन उनका जो पढ़ने वाला जो रीडिंग का पार्ट था वो बिल्कुल उन्हें धुंधला दिख रहा है और इस सर्जरी को करवाए हुए चार से पाँच दिन हो चुके हैं, तो क्या वो ठीक होगा या नहीं होगा? तो इस सवाल का जो जवाब है मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। मैं Dr. Abhishek Goyal, एक senior consultant optometrist and contact lens specialist हूं। आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। अगर किसी ने Contoura lasik surgery अगर करवाई है और उनका दूर का जो विजन है वो बिल्कुल ठीक हो गया है और रीडिंग का जो विजन है वो थोड़ा ख़राब हो गया है, तो इसके दो ही मेन रीज़न है या मुख्य कारण है। सबसे पहला कारण जो है वो है ड्राई आइज़। देखिए, जब भी हम कोई सर्जरी करवाते हैं तो उसके बाद थोड़ी सी ड्राइनेस की प्रॉब्लम आ जाती है, जिसको कि हम ल्यूब्रिकेटिंग आई ड्रॉप, जो कि आपका कंसल्टेंट डॉक्टर है वो आपको एडवाइस करता है कि दो से तीन महीने तक डालनी होती है। तो आपकी जो ड्राइनेस की वजह से जो रीडिंग में या दूर में भी थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आती है तो वो ठीक हो जाती है, उसको दो से तीन हफ्ते का टाइम लगता है। तो ड्राइनेस की वजह से भी रीडिंग प्रॉब्लम आती है, लेकिन दो से तीन हफ्ते में वो चीज़ ठीक हो जाती है अगर हम ल्यूब्रिकेटिंग आई ड्रॉप का इस्तेमाल करते हैं तो। और दूसरा जो मेन रीज़न है वो है अगर आपकी एज फोर्टी है या फोर्टी के आसपास रही है, मतलब थर्टी एट भी हो सकती है, थर्टी नाइन भी हो सकती है, फोर्टी, फोर्टी वन या फोर्टी टू, आपने इनके आसपास अगर आपने Contoura lasik surgery करवाई है तो इसमें आपका जो दूर का जो नज़र है वो ठीक हो जाएगा, आ, लेकिन आपको जो रीडिंग का जो चश्मा है वो तुरंत आपको लग जाएगा, क्योंकि चालीस में जाके हर किसी को चश्मा तो लगना ही लगना है, चाहे वो दूर का हो या पास का। तो ऐसा नहीं है कि को-, मतलब चालीस मतलब कि चालीस से कुछ एक दो साल पहले या एक दो साल बाद हम ले सकते हैं। अगर आपकी एज चालीस के आसपास की रही होगी और किसी डॉक्टर ने आपको बिना ये बताए कि आपका जो अगर हम दूर ठीक कर देते हैं तो आपको रीडिंग का चश्मा लग जाएगा और ऑपरेशन कर दिया, तो ये वो केस भी आपके साथ हो सकता है कि आपकी दूर की नज़र ठीक हो जाए और आपको रीडिंग का चश्मा लगाना पड़े। आशा करता हूँ जिसने ये सवाल पूछा है उसको उस सवाल का जवाब मिल गया होगा। अगर आप लोगों के मन में भी कोई सवाल है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसका जवाब मैं आपको ज़रूर दूंगा। धन्यवाद।